Square root of eight two eight one कैसे फाइंड करें, अभी इस वीडियो में सीखेंगे, ऐसा तरीका सीखेंगे। इसको सीखने के बाद आप किसी भी बड़े से बड़े नंबर का Square root आसानी से चुटकियों में निकाल लेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, इसमें कुछ नहीं करना, आपको केवल और केवल तीन स्टेप करना है। इसको हम लॉन्ग डिवीज़न मेथड कहते हैं। देखिए क्या करना है, बाहर से अंदर की ओर आते हुए दो दो का, दो दो डिजिट का जोड़ा बनाना है, यानी दो दो अंक का जोड़ा बनाना है। देखिए एक दो एक दो, ऐसे समझ आ गया। फिर जो आपका अंदर जोड़ा बना है इस जस्ट लाइन के पास, इसको ले लेना है। कितना बना है आपका, 82 बना, इसको ले लिया। अब इसको ध्यान में रखते हुए आपको संख्या का चुनाव करना है जिसका खुद के साथ मल्टीप्लाई करने पर या तो ये आ जाना चाहिए, इससे जस्ट कम आना चाहिए। देखिए ये कितना होता है, nine multiply nine eighty one होता है, टेन मल्टीप्लाई टेन हंड्रेड होता है। देखिए हंड्रेड इससे क्या है, अधिक है, 81 क्या है, इससे कम है। तो यहाँ पे सिलेक्शन किसका हो गया, इसका हो गया। इसने हमारी कंडीशन को सेटिस्फाइड किया, तो इसको यहाँ लिख देना है और इसको एक बार है जो यहाँ लिख देना है, ठीक है। अब देखिए इनका मल्टीप्लाई करने पर आपके पास कितना आया है, 81 आया। इसको जस्ट 82 के नीचे लिखना है। एक बार इसको जो आप भूल जाओ, ऐसा मानो कि ये है ही नहीं। अब अगले स्टेप में क्या है, इनको ऐड करना है। इनको क्या करना है, ऐड करना है। तो कितना आ गया, 18 आ गया। ये आपका सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप इसको माइनस करना है, तो यहाँ पे कितना आ गया, 1। अगला स्टेप देखिए आपका ये जो जोड़ा है, यहाँ पे जो जोड़ा बैठा है इसको यहाँ ले आना है। कितना है जोड़े में, 81। तो यहाँ पे आपके पास नया संख्या क्या बन गया, 181 बन गया। और यहाँ पे कितना है, 18। 18 के पीछे ऐसी कौन सी संख्या लें उसका इसके साथ गुणा करें, पीछे लेना और उसी का गुणा करना, ध्यान से समझो। तो आपके पास क्या आना चाहिए, यहाँ जो आपका संख्या है ये, यानी 181 आना चाहिए। देखिए मैंने 1 लिया, 1 का मल्टीप्लाई किया तो मेरा 181 आ रहा है, या इससे जस्ट कम आता है। कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता, लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट आ जाता तो फिर ठीक है, हमारा आसान हो गया काम। अब यहाँ पे जिसको लिया है इसको यहाँ लिख देना है। अब इसको माइनस करते हैं तो ज़ीरो ज़ीरो आ गया, यानी आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब ये जो आपका वैल्यू निकल के आया है, ये वैल्यू किसका है, इसके Square root का वैल्यू है। तो Square root का वैल्यू आपके पास कितना आ गया, यहाँ पे 91 निकल के आ गया। 8281 Square root बराबर 91, ठीक है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं। अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।